तो कैसे हैं आप लोग मेरे को पता आप अच्छा होंगे कि यह चैप्टर है बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग है जिए और रिप्रोड़क्टिव हेल्थ है यह हम नाइन तिन से भी पढ़ते आ रहें सिबेशी में होगे तो इन एंसार्टी बुक में भी दिया हुआ है ला लेक्टर बोलू तो जो मैथ स्ट्रीम वाले हैं उनको भी देखना चाहिए क्योंकि यह हमारे रियल लाइफ के बारे बताता है और वैसे भी मैथ लेकर के क्या फायदा है जब रियल लाइफ है उनको बाकि अब समझदार है इस चैप्टर को पढ़ने से पहले आपको human reproduction पढ़ोगे जब आपको पाता ही नहीं होगा कि अपना reproductive organ है क्या राइट तो यह आप उसको एक बार देख लेना और वो हमारे यह animation के साथ हमने कवर किया था उस lecture को तो कुछ ज्यादा इंट्रेस्टिंग था और एक बात कह नहीं है एक लड़का था जो मेरे को उसमें कमें किया कि animation तो बहुत अच्छा है सर अब practically कब करके दिखा हो गया अरे मतलब समझ नहीं आरा मतलब क्या reply करूं उसको मैं practically कैसे कर सकता हूं भाई कि क्या समझ के रखा है पता है तो यह सब बेकार के बाते हैं इसको इग्नोर करते हैं और अपने टॉपिक बाते है रिप्रोड कि ब écritष का है कि अथ्चे है यहां क्या है रिप्रोडक्ट्व हेल लिखा हो है इसका मतलब हम हैलत की बारे मात नहीं करेंगे रिप्रोडक्ट्डिव हेल्त की बात करेंगे तिवर्श एफिश्ज आपराइदैनि और देफिनेशन सुनके ही मानोगे मेरे को पता है डेफिनेशन कहता है इस तर्म सिंपल रिफोर्स तो दे हैल्दी रिप्रोड़क्टिव और्गन विद नॉर्मल फंक्शन अब बताओ मैंने जो का वही तो लिखा हुआ था इस पर पता नहीं तुम लोग मेरे बात पर यकिन करो देफिनेशन था ना वह डबलू एचो ने दिया है यही हमारे बारे में सोचता है क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए क्या हूं कौन सा मैडिशन यूज करना चाहिए कौन सा यूज नहीं करना चाहिए अब बोलो के साल जब कॉविड आया था तो इन्हों इनके कहा देखा यह कुछ कर क्यों नहीं रहते हैं तो भाई कोविड जो था वो उसका सिम्टम पहले पता किया इन्होंने उसके बाद ही तो आखिर कोई मैडिशिन बनाएगा ना आप सिम्टम ही पता नहीं चलता तो मैडिशिन कैसे बनता चोड़ो कोविड एंटियों को गोली मारो व सब चोड़ो तो चलो जो लिखा है वह उसकी बात करते हैं तो डबलू एचो जो थे रिप्रोड़क्टिव हेल्थ के लिए बहुत ही सीडियसनेस दिखाते थे कि यह वह चाते थे कि लोगों को इसके बारे में नौलेज हो पता चले कि हमारी बोडी में क्या चीज की सब्सक्राइब नहीं होती है उनका कहना था कि जो पॉपूलेशन रेट है और रिप्रोडक्शन के कारण बहुत ही जाता इक्रीश हो रहा है तो उसको बचाने के लिए उन्होंना कुछ कुछ पोइंट बनाया जितो लोगों को बताया तो नहीं समझे राइट कोई नहीं सम है हमारा बहुत ही सडलनी इंक्रीज हो रहा है तो उसको रोकना कैसे है कंट्रोल कैसे करना है उसके बारे में कॉंस्ट्रैप्ट दिया उन्होंने जो कि आपको इस पॉइंट में दिखे जाएगा जो भी मैंने का है वही चीज़े यहां लिखा हुआ देखो पर इंसान जो कोई डाक्ट तो पूछ लेना पर तुमारे मिमत थी गया पूछने की नहीं थी तो उसी तरह लोग सुन तो लेते थे पर कुछ काम नहीं करते थे इसे कारण पॉपुलिशन रेट जो है वह बढ़ता ही चला गया बढ़ता ही चला गया तो उन्होंने एड बनाना शुरू कि और एक एड था जो बहुत ही ज्यादा फेमस हुआ वह एड का नाम है हम दो हमारे दो जो आपको भी कहीं अभी भी पोस्टर आपको मिल जाएंगे राइट तो वह डबलो एच नहीं दिया था क्यों दिया था बता दिया क्योंकि पॉपुलिशन रिट जो है इंक्रीज होता है तो लास्ट आप्सन बचा कि अब उन्हें सेक्स एजुकेशन का नॉलिज दिया जाए तो वह स्कूल पर पहुँच गया और सेक्स एजुकेशन के बारे में बताना शुरू किया पहले तो उन्होंने पैरेंट को अपने लिया कि यहां बाई तुम पढ़ा सकते हो उसके सब्सक्राइब को बताना शुरू किया तीरे तीचर्स के बाद पहुचा तीचर्स फिर से फिर टीचर ने बात किया स्टुएंट तक पहुचा यह नहीं करना चाहिए पॉपुलेशन रिट बढ़ रहा है इसके कारण रिप्रोडक्शन के कारण तो यह सब उन्होंने बचर उन्हें उनके अपने हाल पर छोड़ दिया चाता था तो वह चाहते थे कि उनका केर किया जाएं क्योंकि हम सब को पता है पोस्ट नेटल केर होता है मदर और चाहिल की वीच तो पहले एक लाइप में तो मेरे को लगता है हम दो हमारे साथ आठ ऐसे होते थे आहां क्या सकते हैं यार क्या बोल सकते हो फिर वो बेकार की बाते हैं छोड़ो लगता है उस टाइम भी लॉक्डाउन लग गया होगा इस जोक सा पार्ट ओके चलो वापस अपने टॉपिक बहुत यादा इंक्रीज हो रहा था तो उस टाइम उन्हें ने बोला कि यह लोग पागल इन लोग को बताने से भी नहीं समझेंगे यह लोग पॉपॉलेशन को एक्स्प्रोइंस करते रहेंगे यह लोग बिना पॉपॉलेशन को बढ़ाया नहीं रह सकते हैं तो वो चाहत सेक्षन का प्रोसेस कर सकते हैं रिप्रोडियूस कर सकते थे पर इससे कोई भी औtes्प्रृइंग प्रोडियूस नहीं लज और kissing अल्हाँ अलागि विसके अंदर कोशन नहीं आया है मैं बता दूगा पर यह भी फोकस करो यह भी सोन्पोस्राँ बीपोटेंट है पॉपुलिशन है 1990 में सोरी 1900 में 19th century में वो अराउंड 2 billion हुआ कर था ठीक है 100 साल के बाद मतलब की 2000 में यह 2 billion से हर्ट करके 6 billion हो गया है मतलब समझे तीन गुन्ना पॉपॉलेशन बढ़ चुका था यही नहीं आगे भी सुनों देखो जो हमाएं इंडिपेंदेंस मिली आजादी मिली थी कब मिली थी 1947 में उस टैम देखा जाया तो 350 मिलियन के अराउंड था सिर्फ 350 मिलियन के अराउंड लेकिन जैसे ही इवन मैं 2000 ठाया उस टैम 1 तो सोच लो कितनी तेजी सा मारा पॉपॉलेशन जो है वह बढ़ रहा था तो उन्होंने जो है पॉपॉलेशन एक्स्पोजिशन टॉपिक इसलिए डाला कि यह बताना चाहते थे कि यार कितना ददा पॉपॉलेशन अगर बढ़ेगा तो एक टाइम ऐसा आएगा जब लैंड हमारा खत्म हो जाएगा और हम सब को पता है अगर लैंड हो गय तो अपेर रहेंगे कैसे, रहेंगे कहाँ, अगर सारा लैंड में बेगा गरवी बना ले तो प्लांट कहा रहेंगे, प्लांट नहीं रहेगा, तो यह आक्षिन कौन देगा, फ्रूट कौन देगा, मतलब कुछ ना कुछ होके हम मर सकते थे, जब मरने की बात आती है ना, तभी इंसान को रियलाइज होता है, तब उन लोग को समझ माग गया, कि भाई या जिंदा रहना ह है, तो यह जो कह रहा है, वो करो, तो इनका कहना था, कि पॉपूलेशन को थोड़ा इंक्रीज होने से रोक दो, ओके, तो उन्होंने क्या-क्या रेट बताया, वो देखो, पहला रेट दिया उन्होंने maternal mortality rate, maternal mortality rate का कहने का मतलब था, कि जो pregnant women होती है, वो जब डिलेवरी का टाइम होते है, जो बेबी है, उसको प्रोड्यूस करती है, पार्चुरिशन का प्रोसेस अब होने वाला रहता है, उस टाइम जो है, उस पेन के कारण बहुत सी मदर जो है, वो मर जाती थी, या फिर सब्सक्राइब करता है, यह कोश्चन आपको नी 2009 में पूछा था, ओके याद रखना है, दूसरा है infant mortality rate, इसको कहते है, इसको कहते है, इसको कहते है, इसको कहते है, पहला rate कहा था, कि वो उस उस rate को कहेंगे, चब या तो मदर मर जा रही थी, या तो फिर बीबी जो है, वो increase मत करो, इससे problem होती है, जाए female parent को खास करके ज़्यादा होती थी, लेकिन उस time female parent के बारे में को इतना सोचता नहीं था, जो कि हमने starting में ही कह दिया, पर सोचना चाहिए था, तो इसको रोकने के लिए उन्होंने ideal contraceptive matter बनाया, जो कि हमने बताया, अब यह जो method होता है, यह अच्छी स्यूज कर सकते थे, अब बात करते हैं, को इटा सर्वी method जो होता है, यह दो टाइप के होते हैं, एक होता है temporary method, दूसरा होता है surgical method, temporary method को अपन कहते हैं, spicing, क्या कहते हैं, spicing, और surgical method को अपन permanent भी कहते हैं, या तो फिर esterilization कहते हैं, जी हाँ, permanent method में आता है, वास natural method, दूसरा chemical method, दूसरा है barrier method, चौता है hormonal method, देखो आपको इसमें focus करना है, यह important भी है, क्योंकि इससे भी questions need में आते हैं, ज्यादा तर focus कर, मैं बोलूँगा, permanent वाले में करना, क्योंकि question ज्यादा तर मैंने उसी से देखा है, थिर भी, neat है, यह कुछ भी हो सकता है, यह को पर ऐसा नहीं कर सकता हूं, ओके, पहला topic है, तो पहला है natural method, तो natural method के अंदर तीजी जाता है, पहला है periodic absence, periodic absence का कहने का मतलब है, कि कोई couple है, वो चाहता है कि हम मैंटिंग करे, और offspring produce ना हो, तो इस method के थुरू टिंग कर सकते हैं, पर इस से कोई भी प्रोजैनी फॉर्म नह को, अगर menstrual cycle हुआ है, तो 10-7 days के अंदर, 10-7 days के अंदर अगर उसके साथ मैंटिंग ना किया जाए, तो वो offspring को produce नहीं कर सकती है, तो यह भी एक समझे तो कॉंटर से अपनी method था, जिसके थुरू आप reproduction भी कर सकते थे, पर population को बढ़ा नहीं सकते हो, अब इस से सूध में क पर कोई प्रोजनिंग को फॉर्म नहीं करेंगे, तो इसके अंदर को एटास इंटरप्स में क्या होता है, अगर स्पम के निकलने से पहले, अगर male parent जो है female body के वेजाइना से अगर अपने penis को बाहर निकाल लेता है, तो उस process के थुरू भी वो pregnant नहीं हो सकती है, तो यह भी कर भी लेती है, अपने male parent के साथ, तो उससे भी वो प्रोजनिंग को प्रोड्यूस नहीं कर सकती है, तो यह भी एक example हुआ, contraceptive method का, जो किसके अंदर आ रहा है, यह सारे natural method के अंदर आ रहे हैं, मजदार बात यह है, कि यह जो natural method है, यह fix नहीं है, कि यह काम करेगा ही करेग और इससे कोई भी side effect नहीं होते हैं, अब बाकी आपको notes में भी available है, आप notes से बगार read कर लो, लिख कर लेना, यह ज़्यादा detail में मैं नहीं बोल सकता, समझा करो, दूसरा method है chemical method, chemical method क्या कहता है, वो सुनो, in this method, chemical are used, they are aspermatical agent, which themselves do aspermatojova and inhibit oxygen octet, ओके, example है, इसका vaginal tablets form, जो क आजकल चल रहा है, कुछ creams हैं, एंजैली हैं, और सबसे बड़ा important is neem 76, यह question जो है, आपको 2016 में नीट ने पूछा था, neem 676 किसके अंदर आता है, तो यह chemical method के अंदर आता है, और chemical method किसके अंदर आ रहा है, यह सारे सारा भी natural method में, यह भी अपन ने complete कर लिया, तिसरा है barrier method barrier method का मतलब क्या है, barrier लगाना, it means को भी male और female parent, अगर आपस में मैटिंग कर रहे हैं, कि जो sperm है, जो male gamet है, वो female gamet से ना पहुच पाई, तो उसके लिए जो barrier का काम करता है, उसी barrier को कहते है barrier method, अब बोलो के सार, ऐसा क्या हो सकता है, barrier किसको को सकता है, दिमाग में चल रहा होगा, example सुनो मजाएगा, example है condom, condom सबी जानते ही होंगे, किसके लिए होता है, male के लिए होता है, किसका बना होता है, रवड का बना होता है, तो यह जो condom होता है, इसका main काम क्या है, कि पेनी उसको cover करकर रखेगा, दूसरी बात यह sperm को female gamet से जाने से रोखता है, यह जो haspam होता है, वो उस condom के अंदर ही रुख जाता है, female body तक पहुच नहीं पाता है, female gamet के पास जाने पाता, अब female gamet के पास haspam जाएगा नहीं, तो मैटिंग कर भी लेगा, तो क्या प्रोजनी को form करेगा, नहीं करेगा, तो यह भी क्या हो गया, barrier method का का काम किया, बिल्कुल और एक बात बताते हैं, किसी को बताना मत, popular brand जो है condom का, जो male के लिए है, उसका नाम है निरोद, निरोद is the popular brand of the condom for the male, ओके, और दूसरी बात, यह जो condom होते हैं, उसको दोबारा use नहीं किया जा सकता, ओके, दूसरी बात, इसको use करने से, ना तो AIDS होता है, ना ही STD होती है, मतब HIV वारस नहीं हो सकता, और एक पॉइंट बताते हैं, यह जो condom होते हैं, male and female parent दोनों के लिए होते हैं, और दोनों के लिए डिस्पोचल होते हैं, मतब एक बार use करो, उसके बाद वो काम के नहीं होते हैं, तो यहां तक आपको कोई doubt होगा, तो comment कर सकते हो, दूसरा और diaphragm caps, दो diaphragm caps बोलो, या तो इसको cervical caps बोलो, या तो फिर waltz बोलो, बात एक ही है, ओके, यह काम करते हैं, किसमें female में, जो female का ovum होता है, डिलीस तो होगा, और मान लो कि जो male parent है, वो condom का use नहीं कर रहा है, और protection का use नहीं कर रहा है, तो उस case में sperm जो है, वो female body के वेजा मैंना में ही यह diaphragm caps खपा हुआ रहता है, तो इसके कारण वो ovum से meet कर नहीं पाएगा, और असमा कुछ time के बाद मर जाएगा, तो इसके कारण भी pregnancy अकर नहीं हो सकती है, और यह जो होता है, यह जो process है, यह जो diaphragm caps है, यह reusable होता है, इसको दुबारा से use कर सकते हैं, पर condom को दुबारा से use नहीं कर सकते हैं, यहां तक कोई doubt होगा आपको, तो आप मेरे को comment कर सकते हो, और दूसरी बात मैं फिर से कह रहा हूँ, notes में आपको सारा कुछ available है, एक बार ज़रूर पढ़ना है, मज़दार लेक्षर है, boring नहीं लगे का, मैं कह रहा हूँ न, boring नहीं है, female body के अंदर, तो यह method जो है, यह भी temporary method का अंदर आता है, तो यह भी permanent curable तो नहीं है, परहां इसकी expiry होती है, तो आप expiry के बाद में वापस से आप चाहो तो intrauterine device को अपनी body में transmit कर सकते हो, ओके, तो इसी के अंदर तीजी जाता है, पहला है non-medicated IUDS, इसका कहने का मतब है increase in phagocytic of sperm within the uterus, इसका example है, lip slop, okay, copper releasing IUDS, copper releasing कहने का मतलब है कि जो body होती है, वो copper ion को release करती है, right, क्यों करती है, तो वो sperm के motility के लिए, and fertilizing process के लिए, example होता है, CUT, CU7, या फिर multilod 375, ये question आपको NEED 2016 में पूछा था, मैंने इसको post भी किया है, तो देख लिए ना, तीसरा है, hormonal releasing IUDS, इसका कहने का मतलब है, it makes the uterus unsuitable for the implantation and the cervix hostile to the sperm, इसका example है, प्रोजेस्टेरोन, और LNG20, ये LNG20 से question आते रहते हैं, भाई, इसको बिल्कुल भी miss मत करता है, ये सारे सारे इंपोर्टेंस topic अभी पढ़ रहे हैं, पन, ओके, ये किसके अंदर हमने देखा, ये सारे के सारे, ये हमने देखा intrauterine device के अंदर, और ये intrauterine device किसके अंदर आ रहा था, barrier method के अंदर आ रहा था, जो sperm को mating करने से रोकने का काम कर रहा था, हम बोल सकते हैं कि अब हमने barrier method भी complete कर लिया, उसके बाद आते हैं hormonal method में, hormonal method के अंदर हमें देखना है, pills क्या होता है, injection क्या होता है, और implantation क्या होता है, पहला है pills, pills जो होते हैं, वो daily pills भी हो सकते हैं, और weekly pills भी हो सकता है, विल्स मतलब समझ रहे हो, गोली, दवा, दवा जानते ही होगे, दवा खाते हैं हम ना, आपने हो वही दवा है, तो जो medicine है, वो यह तो weekly में आप खा सकते हो, या तो फिर daily में भी खा सकते हैं, weekly pills अब सबता में एक दिन खाऊगे, और जो daily pills होता है, वो आपको daily खाना है, पर जब menstrual cycle हो रहा हो, उस time छोड़ करके, ओके, आप इससे ज़्यादा detail में आपको देखना है, तो आप देख सकते हो, पर इससे दा question नहीं आते हैं, इससे question आते थे, मैंने बता दिया है, ओके, एक लिकीन एक्जामपल बता देता हूं, daily pills है, उसका example है, माला D या फिर माला N, ये daily pills होते हैं, जो मैटिंग कर रहे हो, तो जो female होती है, वो इस medicine को ले सकती है, डेली यूज़ के लिए, और weekly pill में आता है, तो पिल है, वो तब खाना है, जब आप मैटिंग कर रहे हो, तो आप चाहओ तो वीकली में खाना चाहते हो, तो इस पिल को खा सकते हो, जो कि इस time वो बहुत भी popular था, right, तिसरा है injection, injection में क्या होता है, प्रोजिस्टेरोन अलोवन और in combination with estrogen, can also be used by the females as injection, right, इसका example है, DMPA, जिसको full form होता है, डिपोट, मैटरॉक्सी, प्रोजिस्टेरोन, एडिकेट, या दखने की जरूत नहीं है, पर कि शॉट्फूम तो आप याद करी सकते हो, कि injection के थुरू, प्रोजिस्टेरोन जो होता है, वो अलोवन होता है, और किसके साथ combine करता है, इस्टोजन के साथ combine करता है, तो यह सब बेकार की बाते थी, जो बेकार, उतना खास नहीं था, पर हाँ, नोट एक लिखा है मैंने, उसको दिरूर पढ़ लेना, क्योंकि यह important है, नोट मैंने लिखा है, injection and implants have a high level of progesterone, which inhibits the secretion of FSH, LH, and ultimately inhibits the ovulation, so work as a contraceptive, आपको याद होगा, FSH hormone, LH hormone, यह हमने reproduction में complete किया था, यह हमने बताया था, यह कब ज्यादा release होता है, तो जब pregnancy होती है, उस time यह ज्यादा release होता है, right, तो यहां तक अब हम बोल सकते हैं, कि हमने पूरा का पूरा temporary method complete कर लिया है, topic डाल दो, permanent method, तो permanent method को अपन surgical method भी बोलते हैं, या तो फिर इसको sterilization method भी बोल सकते हैं, क्योंकि इस surgical method के यूज़ करने के बाद, male हो या female हो दोनों esteril हो जाते हैं, दूसरी बात यह जो process है, इसको दोनों को use कर सकते है, male भी use कर सकता है, और female भी use कर सकता है, तो simple सी बात है, reproduction का होता है, जब male का a sperm, female body के वेजाइन पर चले जाए, उसके थुरू जाकर के ओवम से matting कर ले, तो fertilization का process होता था, जिसके कारण जाइगोट का formation होता है, जाइगोट के बनने के बाद, embryo का formation होता है, फिर moriola बनता है, फिर blastomers बनते हैं, इस तरह बनता जाता है, तब जाके प्रोजैनी का formation होता है, तो cool मिला के हमें क्या करना है, अस्पम को female body से जाने से रोकना है, या फिर दूसरा चीज़ यह कर सकते हैं, जो female body का album है, उसको ampulary region तक आने ही नहीं दे तो भी तो वो sterile हो जाएगी, बिलकुल, तो माल लेते हैं, couple है, male और female parent दोनों है उसमें, तो male जो हो क्या चाता है, कि मैं अपने सा कट कर दिया जाता है, और उस वास difference को कट करके stitch कर दिया जाता है, जिसके कारण वो अस्पम तो form कर सकता है, टेस्टेस, पर वो body से remove नहीं होगा, तो अस्पम कुछ time के बाद क्या होगा, वहाँ पर decent rate कर जाएगा, तो इसके कारण यह matting कर भी ले, तो भी new young response को produce नहीं क कर सकता, दुसरा है female के case में, अब उचाती है कि नहीं, मैं ही sterile हो जाओ, तो जो है इस method कर सकती है, जिसका नाम है tubectomy, tubectomy जो होता है, यह कहाँ पर use होता है, फैलपिन tube में यूज होता है, जहाँ पर वहाँ पर छोटा सा cut कर दिया जाता है, एमपलरी रिजन से थोड़ा स यह जो है, यह surgical method है, permanent method है, दोनों clear हो गया होगा अब तो, कोई तो कोई doubt भी नहीं होगा, चलो ठीक है, हमने क्या कर लिया, हमने दोनों method देख लिया, contraceptive method, चाहे वो temporary हो, या फिर permanent हो, तो इतने सारे method देखने के बाद, अब तो ऐसे क्यों गलती नहीं करेंगे, है ना, सम समझी गया हो गया, ठीक है, पर यहां पर हमारी बात खतम नहीं हुई, यह problem ठीक हो गया, चलो ठीक है, बहुत लोग समझ गया क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, पर इसके अलावा, हमारे इंडिया में जो है, रेप के केस बहुत ही जादा थे, और रेप करने के क गया, MTP, जिसको Medical Termination of Pregnancy कहते हैं, सौर्ट में Abortion कहते हैं, उन लोग के लिए बनाए गया, कि जो mistakes अगर वो pregnant हो जाती है, तो इस केस में वो जो है, अपने बेबी को वहाँ पर खतम कर सकती है, मार सकती थी, उस केस के लिए बनाए गया था, पर अभी तो लोग बहुत 1971 में जो है, यह लीगल, लीगली इसको प्रूफ कर दिया गया था, कि इसको यूज कर सकते हैं, पर बाद फिर बैन किया, फिर पता नहीं, I don't know कि इसको अन बैन किया है के नहीं, पर आपको एंसाटी में यही लिखा हुआ है, कि यह लीगल का हुआ था, 1971 में हुआ था, हाल पिर reproductive tract infection भी बोल सकते हैं, तो आप कुछ भी बोल सकते हो, इसको यह तीनों में से आप पर depend करता है, हाल आला कि एंटिये पर भी depend करता है कि वो क्या क्लिक के देता है, आपको याद कर लिया ना छुड़ो, तो मैं यही बोलूँगा जो एंसाटी में तीन चीज़ दिया है, मैं आपको बताता हूँ, बाकी जाने दो, तो एंसाटी ने दिया है आपको hepatitis B के बारे में, HIV के बारे में, जिसके अंदर AIDS और STD आते हैं, तो जो hepatitis B होता है, वो एक्शुली होता है, जो injection होता है नीडल, उसके sharing करने से, जिसे कि कोई patient है, उसको पर जो injection था, उसने लगा होता है, अपने sexual transmitted infection के कारण, तो hepatitis B के बार मैं, डिफेशन पर देता हूँ, hepatitis B and HIV can also be transmitted by the sharing of injections, नीडल, और a surgical instrument with a infected person, transfusion of blood, और form an infected mother to the fetus 2, कहने का मतलब है, hepatitis B जो होता है, वो अगर कोई pregnant mother को भी दे दिया जाए, तो उनके जो fetus में जो baby है, जो child है, उसे भी problem हो सकती थी, तो hepatitis B है, HIV है, AIDS है, यह सब कुछ sexually transmitted disease के अंदर आता है, और इसको जो है, वो feel कर सकता है, कि अगर किसी को होता है, तो पता चल जाता है, त कि अभी तक कोई भी detect नहीं कर सकता है, किस तरह का virus है, और किस इसको कैसा antidote चाहिए, क्या करने से टीक होगा, अभी तक कोई permanent variable इसके लिए नहीं आया है, तो इसका कहने का मतलब है, कि आपको अगर हो गया है, तो आपको हमेंसे दवा खाते ही रहना पड़ेगा, दवा मिस हो गया, तो समझो, आप भी मिस हो जाओगे, तो यह बहुत ही खतरनाक देजिस है, तो बचने के लिए जो है, जो भी हमने देखा barrier method में, या फिर हमने temporary method, पर one and जो भी हमने पढ़ा contraceptive method, वो सब अगर यूज करोगे, तो इस से कभी भी infection फैलने का डर नहीं रहेगा, तो इसके बारे में और वी information है, जो कि आपको notes में available है, जितना आपको बताना था, मैंने बता दिया है, पर एक चीज़ में बता देता हूँ, जो कि है precautions, अगर आपको इस बीमारे से बचना है, तो क्या क्या करना चाहिए, वो मैं बताता हूँ, देखो, avoid the sex with unknown partners, या फिर multiple partners, इस का मतब तो समझे गए होगे, इतना भी तो यह नहीं होगे, तो आगे बढ़ते हैं, दूसरा point कहता है, always use the condoms during coitus, वही चीज़ कह रहा है, जो कि मैंने कहा कि अभी अपने temporary method पढ़ा, या फिर permanent method पढ़ा, उसका use करो, तो कुछ भी नहीं होगा, तिसरा point कहता है, in case of the doubt, go to the qualified doctors for early detections and get complete treatment if diagnosis with a disease, कहने का मतब समझ रहे हो ना, कि अगर आपको चलता है, कैसा कोई problem है, तो इदा आप डॉक्टर के पास जाओ, वो भी कैसे डॉक्टर, सब अच्छा आप डॉक्टर नहीं, qualified doctor के पास जाओ, ताकि वो आपसे पैसा लूटे, और आपको आपको अच्छे स treatment दे सके, राइट, चलो बहुत बढ़िया, तो यहां तक अगर आप पढ़ लेते हो, तो अच्छी बात है, नहीं पढ़ते हो, तो भाईया, आपका loss हो सकता है, इससे आपकी जानते भी बन सकती है, क्योंकि अगर आप एक बहुत चलता है, कि अगर आप नहीं complete कर पाते हो, तो और नीट में question आ जाता है, तो बहुत बुरा लगेगा, और उस time बहुत बुरा लगता है, तो समझ जाते हो, क्या होता है, छोड़ो यह सब बेकार की बात है, तो अब topic डाल लो, infertility, जी हां, infertility बहुत ही आदा important topic है, क्योंकि अभी तक लागातार 4-5 साल से में देखन आ था ना, तो उनके लिए ब्रह्मास्त्र का काम करेगा, कि कम से कम यह topic पे ध्यान दे दो, ताकि दो question आप attempt कर ही पाओ, और दो ही question आते हैं, इस chapter से, मैं तो सोच लो यार, दो question इसी सा आ रहे हैं, ओके तो focus करना इस पे, जड़ा सा भी skip मत करना, interesting है, skip तो नहीं करोगे, म सब कुसी couple को, दो साल हो गया है साधी के, या तीन साल हो गया है, पर उससे child चाहिए, पर child मिल नहीं रहा, that's a infertility, यह आता है infertility का अंदर, तो child कौन-कौन से reasons के कारण नहीं हो सकती है, तो सकता है, उसके physically कोई problem हो, mentally कोई torture कर रहा हो, या फिर कोई disease हो, उसे, कोई drugs addicted हो, जिसके कारण उसके sperm में कोई problem होगी, तो वो mating नहीं कर पारा साईसे, या तो फिर immunologically कोई problem होगी, या तो फिर physiological कोई problem होगा, या तो फिर metaphorically कोई problem होगा, तब ही इसके कारण जो है, sperm मेंटिंग नहीं कर पाते हैं, तो इस सारे reason को देख करके, scientist ने एक technique बनाया, एक analogy बनाई उस टेकनोलोजी को नाम रखा Assisted Reproductive Technology शोट में लिखते हैं से ART इस टेकनोलोजी का यूज करके वो couples भी child को produce कर सकते हैं जो की नहीं कर पा रहे हैं अब बोलोगे सर ऐसा कैसे हो सकता है इस टेकनोलोजी में आकिर होता क्या है सबसे पहले बात करते हैं एक टेस्ट्यू में रखा जाएगा उस जगह उसका फर्टलेशन करवाया जाएगा फर्टलेशन होने के बाद उसी जगह पे जाइगोट बनाया जाता है तो आखिर देखा जाती है जो प्रोसेस होता है यह जो प्रोग्राम है एक टेस्ट वुय में चल रहा है इस लिए इस प्रोग्राम को टेस्ट वु बेवी प्रोग्राम भी बोला जाता है तो यह ज़्योट बन जाएगा यह जो ज़र्म स्पर्म और यह जो हम्ता आच सिस्पर मैyt 재밌 कर लेगा जब का प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा जैगोट बनने वाला होगा उसी टाइम क्या करेगा फिमेल बोडी के अंदर इसको इंजेक्शन के तुर वह आपस बोडी में इंहेरिट कर दिया जाएगा कहां पर तो वेजायना के तुरू इसको इंहेरिट किया जाता है जी हां इसको सौ जो होगा जैगोट बनेगा जैगोट कहां पर बनता है हम सब को पता है जैगोट कहां पर बनेगा याद करो जब हमने हीमन रिप्रोक्शन पड़ा था उसके हमने बताया था कि एमपूलरी रिजन में जाकर करके फटलेशन का प्रोसेस कंप्लीट होता है और वहीं पर जैग हुआ हुआ स्पम था वो उसको क्या करेगा आगे भेज़ेगा कहां पर यूटेरस के पास तो अब आएगा हमारा आयूटी इट मिन्स इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर कि अब भाईया जो भी प्रोसेस होगा वो यूटेरस के अंदर ही होगा तो जीफ्ट तक तो क्लियर हो गया तो जीफ्ट होने के बाद यह जो भी जाइगोट है वो आगे बढ़ेगा इंब्रियो कहां जाएगा आयूटी के पास जाएगा इंट्रा यूटेराइन ट्रांसफर मतब यूटेरस के पास जाएगा यूटेरस के पास जान बीक-ब-formation होता है तो बाकि जितना process होता है जो भी development होता है वो IUT के अंदर ही चलेगा वैसे ही जैसे कि चलता था तो यह process कहां हुआ बोडी के बाहर में हुआ इसलिए आपने कहा जिसको इन विट्रो फटलाइशन जिसके अंदर क्या क्या देखने को मिला, I, C, S, I देखने को मिला, और जिफ्ट देखने को मिला, Z, I, F, T ready हो गया, यहां तक complete हो गया, बिल्कुल अब बात करते हैं, in view fortulation की, in view fortulation जो होता है body के अंदर में होता है अब बोलो बोडी के अंदर में fortulation होता है तो अभी तक क्यों नहीं हो था बिल्कुल सही जा रहे हो, तो देख सुनो पहले कहानी सुनो, मालव एक couple है male का sperm ठीक है female के बोडी में कुछ problem है उसका ovum जो हो रहा है वो release तो हो रहा है, पर उतना ज़्यादा नहीं हो रहा जिसना sperm को चाहिए तो वो क्या करना चाहती है वो अपना ovum को लेगी यहां तक समझ गयो तो डॉक्टर्स क्या करते हैं female body से ovum निकालेंगे injection के तुरू लेंगे, उसको test tube में रखेंगे और कोई serogate mother होगी जो उसके बच्चे को अपने body में implant कराईगी मतलब समझ रहे हो कि एक couple है उसके अलावा को एक और female parent है जो कि उनके बच्चे को अपने peat के अंदर, मतलब अपने uterus के अंदर वो रखेगी, implant करवाईगे इस process को कहता है in vivo fertilization तो यह process आकि वो कहा रहा है, mother के अंदर ही होगा लेकिन वो mother को हम कहेंगे serogate mother क्या कहेंगे, serogate mother कहेंगे बिल्कुल सही यहाँ आप कोई doubt नहीं होगा आपको दो नो कुछ killer हो गया है भाईया कि in vivo बाहर में हो रहा है और in vivo body के अंदर में हो रहा है यहाँ तक आप कोई doubt नहीं होगा ना जी आइ एफटी जी जिसका फूल फॉम होता है इंट्रा फैलेपियन ट्रांसफर इसमें क्या होगा फैलेपियन ट्यूब में गैमेट का ट्रांसफर देखने को मिलेगा कैसे वो देखो में रीड करता हूँ यह कहता है ट्रांसफर ऑफ एन ओवम तो यह कहना क्या चाह रहा है तो जो फीमेल पैरेंट है उसका ओवम निकाल करके दूसरे सेरोगेट मदर में ट्रांसफिंट कर दिया जाता है और फिर मेल के में तो जो असपम है वो तो रिलीज होई रहा है वो असपम फिर उस ओवम के साथ मैटिंग करेगा और पूरा का पूरा प्रोसेस है वो सुरू हो जाएगा और फिर उसी तरह प्रोसेस होता है जिस तरह हम सबको पता है कहां पर बोडी का इंप्लांटेशन होगा यूटेरस में जाकरके बोडी का इंप्लांटेशन कंप्लीट हो जाएगा तो इस प्रोसेस को कहते है इन वीवो फिर्टलाजेशन तो यह दोनों क्लियर हो गया होगा एक टॉपिक है इन फिर्टलिटी केस आइदर डियो टू इट मिन्स कि इन फिर्टलिटी जो होता है कुछ और रिजन के कारण भी नहीं हो सकती है जैसे कि पहला है कारण तो अगर देखा जाए तो मेल का स्पम अगर कम काउंट होता है जाकुलेशन में तो उसके लिए एक टेक्निक बनाई गई थी उस टेक्निक का नाम है AI टेक्निक AI means artificial insemination insemination मतलब कि वो जो सीमेन था जो भी असपम था वो मैटिंग नहीं कर पा रहा था उसको वसे इतनी छमता नहीं थी तो उस असपम को लेकर के female body के वेजायना के अंदर उसको transmit कर दिया सिर्फ उस process को कह दिये artificial insemination तो यह chapter जो है क्योंकि यह सब नॉर्मल बाते थी जो हम daily life में करते हैं और यह सब जानना भी ज़रूरी था क्यार क्योंकि बात में problem ना हो इसको लेकर के ओके यह सब जानना ज़रूरी भी था एक process है उसको मैं बता देता हूँ interesting यह सुनके जाओ अब अब सुनना ही पड़ेगा तुम्हें एक जाता है एक टॉबिक है एक process है जिसके तुरू जो फीटल के अंदर जो बेबी है जिसका development हो रहा है मदर के अंदर उसका sex determination हम कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं तो भाईया जो doctor होते हैं वो कुछ भी कर सकते हैं राइट सब को पता है तो डॉक्तर से करते कैसे हैं देखो simple सी बात है जो fetus है न उस जगह पर fetal fluid present होता है तो उस जगह से injection के through fetal fluid को doctor ले लेते हैं और चेक करते हैं उसके chromosome का पैटरन कैसा है हम सबको पता है हमारा क्रोमोजॉम क्या होता है मेल के लिए होता है X, Y और फिमेल के लिए होता है एकron एक्स यह किस को कहते हैं sex Nos, Otherwise Auto negcaities यह सब पर थोड़ा बहुत knowledge रख लो काम आएगा तो इस pattern को देख करके बता देते है tut जो मेल कर देते थे जिसको अपने MTP में कवर किया था यहां हम बोल सकते हैं कि हमारा जो चैप्टर है वह पूरा कम्प्लीट हो चुका है और अगर अच्छा लगा हो तो लाइक सब्सक्राइब करके जाना और यार एक रिक्वेस्ट हो रहा है शेयर भी कर देना कर देना यार तुमार प्राइब लाओगा वह ना तुम्हें पाप लगे का बता रहा हूं ओके थैंक यू झाल